नमस्कार, good morning my dear friends. आप सबों को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं हूं doctor Vrinda Singh, associate professor home science. आज मैं आपको T B के बारे में बताऊंगी। पिछले वीडियो में मैंने T B के बारे में बताया था कि कैसे फैलता है, क्या इसके कारण रहे हैं। आज के वीडियो में ये बताऊंगी मैं आपको कि अगर ये प्रश्न ये आपसे पूछा जाए कि राॅबर्ट कोच को कब नोबल प्राइज मिला और क्यों मिला, किस कारण से मिला, ये प्रश्न आपके आ सकते हैं। जो बच्चे टीजीटी की, पीजीटी की परीक्षा दे रहे हैं या जो नेट करना चाहते हैं, अगर उनसे ये पूछ, पूछा जाए कि बीसीजी का टीका का फुल फॉर्म बताइए, पूरा नाम लिखिए बीसीजी टीका का, तो ये बच्चे, मैंने ये दो चीज़ें पिछले वीडियो में मैंने आपको बताई हुई थी। आज मैं आपसे ये प्रश्न पूछ रही हूँ कि आखिर राॅबर्ट कोच को क्यों मिला नोबल प्राइज, इसका आंसर आप देंगे मुझे। थोड़ा सा मैं आपको इस वीडियो को बताने से पहले T B के बारे में बताऊंगी। पिछले वीडियो में जो मैंने आपको बताया था कि पहले लोग क्षय रोग को ये समझते थे कि लोग पूर्व जन्म का पाप किया है जिसके कारण उसे क्षय रोग हो गया है, लेकिन राॅबर्ट कोच ने बताया कि यह रोग पाप कर्मों से नहीं फैलता है, बल्कि एक बैक्टीरिया है माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis, जिसके कारण यह रोग फैल रहा है। और यह रोग एक संक्रामक रोग है, छूत की बीमारी है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। ये आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा। और मैमोथ गुफा के जो मालिक थे डॉक्टर जॉन क्रगन, उन्होंने T B के रोगियों को गुफा से बाहर निकाला और उन्हें स्वच्छ और सुंदर वातावरण दिया। स्वच्छ और सुंदर वातावरण मिलने से जो रोगी थे वो जल्दी ही स्वस्थ हो गए। और लोगों के मन में एक जो भ्रम था कि पिछले जन्म के पाप का कर्म है जिसके कारण क्षय रोग हो जाता है, जिसके कारण उसे कोढ़ फूट जाता है, जबकि ये सारी एक छुआछूत की बीमारी है और जीवाणु के कारण फैल रहा है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि आखिर यह रोग किसको होता है, कौन लोग इसके, इस रोग के सफरर हैं, कौन लोग इसके शिकार होते हैं। तो सबसे पहले होस्ट फैक्टर में अगर आप देखोगे तो सभी लोग इसके चपेट में आते हैं। T B के चपेट में चाहे बूढ़ा हो या बच्चा, सभी वृद्ध से लेकर के युवा तक, है ना, वृद्ध से लेकर के बालक और युवा तक के लोग सफ़र हो जाते हैं। खास करके मेल 45 इयर्स के जब उनका ज़्यादा उम्र हो जाता है, जब इम्यूनिटी पावर धीरे धीरे कमने लगती है और छोटे बालकों में भी यह रोग होता है। तो कोई भी व्यक्ति, चाहे स्त्री हो या पुरुष, इस रोग से अछूता नहीं होता है। अब हम ये देखते हैं कि इस रोग के लक्षण क्या है, T B के क्या लक्षण है, कैसे पहचानेंगे कि रोगी व्यक्ति T B से ग्रसित है। इसके लिए आपको अस्पताल में जाना पड़ेगा, डॉक्टर साहब से दिखाना पड़ेगा, है ना। तो और जो मैंने पिछले बार बताया था कि टेस्ट करानी पड़े, पड़ेगी, एक्सरे आपके चेस्ट के कराए जाते हैं, T B का पता चल जाता है। अगर किसी व्यक्ति को खांसी आ रही है, एक महीना से ज़्यादा हो गया खांसते हुए, बुखार आ रहा है, ठंड लग के बुखार आ रहा है, खांसी नहीं छूट रही है, तो उस व्यक्ति को तुरंत ही चिकित्सक के पास जा करके दिखा करके और एक्सरे करा लिया जाना चाहिए। अब हम ये देखते हैं कि इसका लक्षण क्या है, क्या T B का symptoms है। तो T B का सबसे बड़ा एक जो symptoms है वो आता है सर्दी, बुखार और जुकाम और खांसी। खांसी, रोगी व्यक्ति को खांसी आता है और खांसी इतनी मात्रा में आता है, इतनी ज़्यादा होने लगती है कि उनको छाती दुखने लगता है खांसते खांसते, पसली की हड्डियां दुखने लगती हैं, चेहरा लाल हो जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं, ठंड लग करके बुखार आता है। बुखार भी 101 डिग्री, 102 डिग्री, 103 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बना रहता है। कई बार बुखार इससे भी तेज आ जाता है। रात्रि के समय में बुखार खास करके ज़्यादा आता है, तो इसके लक्षण हैं। और इसके बाद जब बुखार आएगा तो आपको रटने की आवश्यकता नहीं, बुखार आएगा तो क्या होता है कि हमें भोजन करने का मन नहीं करता है, भूख नहीं लगती है, भूख नहीं लगती है। जब आप भोज भोजन नहीं करोगे तब क्या होगा, कमजोरी आएगी। नहीं खाना खाएंगे तो कमजोरी आएगा, कमजोरी आएगा, थकान होगा, रोगी व्यक्ति को बुखार है, खांसी आ रही है, तो क्या होगा, चिड़चिड़ापन भी हो जाएगा, रोगी चिड़चिड़ा हो जाएगा। चिड़ कोई ऐसे भी कोई भी सभी रोग किसी व्यक्ति को होता है तो चिड़चिड़ापन तो उसे हो जाती है। बुखार आ गया, भूख नहीं लगता है, कमजोरी हो जाती है, थकान हो जाता है, चिड़चिड़ापन हो जाता है, है ना। और क्या होता है, वजन घट जाता है। जब नहीं भोजन करेगा तो वजन क्या होगा, घट जाएगा। पाचन संबंधी अव्यवस्था हो जाएगी, डाइजेशन डिसऑर्डर डिसऑर्डर हो जाएगा, पाचन संबंधी परेशानियां हो जाएंगी, जैसे उल्टी लगेगा, कभी करने का मन करेगा, कभी दस्त होने लगेंगे, क्योंकि भोजन पचता नहीं है, गड़बड़ियां हो जाएंगे। ये सारे चीज़ आप लक्षण देखने को मिलने लगता है रोगी को। सर्दी जुकाम बुखार हो गया, खांसी आने लगेगी, खांसते खांसते हालत ख़राब होने लगता है, फेफड़े दुखने लगते हैं, चेस्ट दुखने लगता है, आंखें लाल हो जाती हैं, बुखार आने के कारण उनका स्वाद मुंह का बिगड़ जाता है, भोजन नहीं कर पाते हैं। जब भोजन नहीं कर पाएंगे, भूख नहीं लगेगा तो थकान होगी, कमजोरी हो जाएगा, वजन कम हो जाएगा और इसके बाद उन्हें चक्कर आने लगेंगे, कई बार उल्टी हो जैसी हो जाएगी, नाखून पीला हो जाएगा, नाखून अंदर की तरफ धंस जाएगा, हल्का बुखार रहेगा, आवाज़ भारी और परिवर्तित हो जाएगा। बुखार जो व्यक्ति रोगी होता है उसका आवाज़ देखते हो ना, आवाज़ परिवर्तित हो जाएगा, आवाज़ जो है सो उसका चेंज हो जाएगा, वॉइस उसका चेंज हो जाएगा। और रात के टाइम में अधिक पसीना निकलने लगता है, क्योंकि बुखार रहता है, बुखार उतरता है, जब बुखार चढ़ता है तो पसीना, जब बुखार चढ़ता है तब ठंड लगती है और जब बुखार उतरता है तो पसीना निकलने लगता है। ये सारे लक्षण उसको देखने लगते हैं। इसके बाद मैंने ये बताया था कि Tuberculosis के जो रोग रोगी होते हैं और उसका जो जीवाणु है वो फेफड़े में पहुंच करके वहां अपना आक्रमण करता है। तो जब फेफड़े में T B हो जाता है तो उस T B का नाम होता है पल्मोनरी T B. उस T B को क्या बोलते हैं? पल्मोनरी T B बोलते हैं। फुफ्फू फुफ्फुस फुफ्फुसीय क्षय रोग बोलते हैं हिंदी में, फुफ्फुसीय क्षय रोग। फुफ्फुस बोलते हैं फेफड़ा को हिंदी में। और कई बार जो T B होता है वो आपके लंग्स में मुख्य रूप से होता है, लंग में, लंग्स में, फेफड़ा में। इसके अलावा ये होता है हार्ट में, इसके जीवाणु दिल में पहुंच जाते हैं, समझ गए बात को, हार्ट में पहुंच जाते हैं, किडनी में पहुंच जाते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में पहुंच जाते हैं और वहां क्षय रोग फैलाते हैं। कई बार देखें हड्डियों के भीतर पहुंच जाते हैं तो बोन T B कहलाता है। कई बार देखो ब्रेन के ऊपर पहुंच जाता है, दिमाग के भीतर पहुंच जाता है और ब्रेन T B कहलाता है। तो इसकी जो T B है जीवाणु, वो विभिन्न अंगों में पहुंच करके रोग को फैलाते हैं। समझ गए बात को? अब ये देखते हैं, ये जो मैंने आपको बताया कि कहाँ कहाँ T B के जीवाणु पहुंचते हैं और कहाँ कहाँ रोग फैलाते हैं। तो ये फेफड़े में मुख्य रूप से, इसके अलावा हृदय में, ब्रेन में, हड्डियों में, किडनी में, लीवर में, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में पहुंच करके रोग को फैलाते हैं। अब हम ये देखते हैं इसका Preventive Measures क्या है, कैसे इस पर हम काबू पाएं, बचाव का उपाय क्या है। Preventive Measures, लक्षण तो मैंने आपको बता दिया, क्यों फैलता है ये भी बता दिया है ना। Preventive Measures क्या है इसका, तो सबसे पहले इसका Preventive Measures तो ये है कि आपको जिस कारण से ये रोग फैल रहा है उस स्रोत को बंद करिए, सोर्सेज को बंद करिए। तो सोर्सेज क्या है, मैंने पहले बताया था कि यह रोग सांस से फैलता है, श्वास संबंधी रोग है, हवा से फैलता है, एयरबोर्न डिजीज है। तो उसको रोकने के लिए सबसे पहले कि कोई भी व्यक्ति जिसको T B हो गया है, वह व्यक्ति जब भी खांसे या छींके तो अपने हाथ में रुमाल रखे या कोई कपड़ा रखे, यानी तो अपना हथेली रख करके फिर छींके। ऐसे जो छींक देते हैं ना खुले में, वो सही तरीका नहीं है छींकने का, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि 75% तक का जो T B होता है, T B के रोगी होते हैं, वो लैटेंट T B होता है, गुप्त रोग से उनको T B है और रोग को फैला रहे हैं, लेकिन उनमें लक्षण प्रकट नहीं हो रहा है, स्पष्ट रूप से नहीं दिख रहा है कि उनको सर्दी जुकाम बुखार खांसी नहीं हो रहा है, लेकिन वो T B के जीवाणु को प्रसारित कर रहे हैं, फैला रहे हैं। समझ गए बात को? और 25% ऐसे लोग हैं जो एक्टिव T B के मरीज होते हैं, एक्टिव T B के मरीज। तो एक्टिव T B मरीज को तो करना ही करना है, बाकी हम सबों को भी चाहिए कि खांसते और छींकते समय अपने हथेलियों को अपने या अपने खांसते और छींकते समय कोई रुमाल अपने पास रखें या तौलिया रखें या कोई कपड़ा रखें, जिससे कि वातावरण में छींकने और खांसने के दौरान या बोलने के दौरान जो जीवाणु है वह बाहर नहीं बिखरे। नहीं तो जब हम बोलते हैं, खांसते हैं, छींकते हैं, तो बोलने के दौरान या खांसने के दौरान लाखों की संख्या में जीवाणु हमारे बॉडी से निकल करके इन्वायरमेंट में बिखर जाता है, फैल जाता है, और उस इन्वायरमेंट में अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति सांस लेता है तो उसको भी यह बीमारी उसके सांस के माध्यम से, जब जिस हवा में सांस लेता है उस सांस के माध्यम से उसके शरीर में प्रवेश कर जाता है। फिर वो मौका पा करके लंग्स में या किडनी में या हार्ट में, जहां उसको डेरा जमाना होता है वहां जाकर के डेरा जमा लेता है और फिर वो टॉक्सिन छोड़ता है और बीमारी को आगे बढ़ाता है। तो हमें ये सबसे पहले काम करना है कि खांसते, छींकते और बोलते समय कपड़े का उपयोग करें। दूसरा बात क्या है कि खुले में, खुले में कभी भी हम ना थूकें। अक्सर लोग पान खा करके पिरकी थूक देते हैं, खैनी खा करके यत्र तत्र थूक देते हैं, तो इस तरह की आदतों पर प्रतिबंध लगना चाहिए। जब T B फैला था तो जर्मनी के लोगों ने, और अभी इवन कोरोना फैला जब हमारे भारत में, तो हमारी सरकार ने हमारे ऊपर प्रतिबंध लगाया कि यत्र तत्र अगर कोई व्यक्ति थूकता है, है ना, और थूकते हुए पाया जाता है तो उसको ऊपर जुर्माना लगाया जाएगा, आर्थिक दंड दिया जाएगा, पाँच सौ रुपये जुर्माने भरे जाएंगे। तो जो व्यक्ति इधर उधर थूकते हैं उनको थूकने से मना करना चाहिए, स्वतः उन्हें सार्वजनिक स्थान में नहीं थूकना चाहिए। तीसरा कारण क्या है कि व्यक्ति, मैंने पहले बताया था कि फैलने के कारण में जो व्यक्ति सीलन वाला मकान में रहते हैं, है ना, जिस मकान में बहुत सीलन है, तो सीलन वाले मकान में बहुत तरह के जीवाणु, बहुत तरह के विषाणु, बहुत तरह के प्रोटोजोआ पनपते हैं और अपना डेरा जमाते हैं। वैसे तो सीलन भरा मकान जो है, सीलन भरा कमरा है, उस कमरे में व्यक्ति को नहीं रहना चाहिए। जब कभी भी आप किराए के मकान में रहते हैं या खुद का आपका मकान है तो ध्यान रखें कि वो वैसे मकान को कतई आप काम में ना लें जिसमें सीलन की मात्रा ज़्यादा है। वैसा मकान यूज में लें जो मकान खुला खुला हो, जिसमें रोशनदान हो, जिसमें खिड़कियां हो, जिसमें प्रॉपर दरवाजे हो, जिसमें धूप आने की पूरा रास्ता हो, क्योंकि सूर्य प्रकाश जब आता है, धूप जब आता है तो कई सारे माइक्रोबैक्टीरियम को और कई सारे जीवाणुओं विषाणुओं को नष्ट कर डालता है। तो हमारा जो मकान होना चाहिए खुले में होना चाहिए, हवादार होना चाहिए। और जो मैंने एक बताई थी, कुपोषित बालकों में, कुपोषित स्त्रियों पुरुषों में यह बीमारी ज़्यादा होती है, क्योंकि जो व्यक्ति कुपोषित होते हैं तो उनके बॉडी में इम्यून पावर कम होता है, प्रतिरक्षा तंत्र उसका कमज़ोर होता है और कोई भी बीमारी उस पर आक्रमण कर देता है। जैसे कमज़ोर व्यक्ति को कोई मार डालता है, तो जब हमारा बॉडी वीक होता है तो कोई भी आ, आ, बैक्टीरिया उसके अंदर प्रवेश कर सकता है। तो भोजन जो होना चाहिए वो हमारा पौष्टिक होना चाहिए, पौष्टिक भोजन होना चाहिए जिसमें विटामिन सी की प्रचुरता होना चाहिए कि विटामिन सी जो है आपका इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। समझ गए बात को? इसके बाद आप देखिए, सीलन भरा कमरा नहीं होना चाहिए, पौष्टिक भोजन नहीं होना दिया जाना चाहिए रोगी को। और जो रोगी का बर्तन है या रोगी के उपयोग में लिया गया कोई भी कपड़ा है, तौलिया है, रुमाल है, इन सबों को विसंक्रमित करते रहना चाहिए, डिसइनफेक्टेड करते रहना चाहिए। साफ सुथरा बर्तन में उन्हें भोजन दिया जाना चाहिए और उनके जूठे गिलास हैं, जूठे कप हैं, जूठा भोजन है, इस तरह का भोजन किसी दूसरे व्यक्ति को खाने को नहीं दिया जाना चाहिए। अक्सर हम प्रैक्टिस में क्या करते हैं ना कि खाना ज़्यादा ले लेते हैं और थोड़ा अगर खाना बच जाता है तो हम क्या करते हैं, अपने घर के दूसरे लोग, अरे तू खा लो ना, दो चम्मच हमने खाया, बाकी तो पड़ा हुआ है, एक कटोरी में खिचड़ी ले या एक कटोरी में कोई फ्रूट क्रीम ले लिया या कटोरी में कुछ भी ले लिया, खाने से ज़्यादा प्लेट में भर लिया और फिर जब बच जाता है तो तुम खा लो, तुम खा लो, बर्बाद हो जाएगा, तुम खा लो। तो उतना ही प्लेट में लो जितना आप खा सको, ज़्यादा मत लो और किसी दूसरे को जूठा देने का प्रयास ना करो, क्योंकि हो सकता है कि हमारे भीतर, आपके भीतर ना जाने कौन सी जीवाणु विषाणु हमारे भीतर पनप रहा है, जिस जो इसका लक्षण हमें नहीं दिखाई पड़ रहा है। हम उस रोग के लक्षण हम आ, के प्रति हम ये सिम्टोमेटिक हैं, लेकिन हो सकता है कि उस जूठा के खाने से कोई दूसरे व्यक्ति पीड़ित हो जाए, परेशान हो जाए। तो जूठा व्यक्ति को ना तो खिलाना चाहिए और ना ही किसी दूसरे के व्यक्ति का जूठा खाना चाहिए। और फिर दूसरे का यूज में लिया हो गया, खास करके जो T B रोगी है उसके जो बर्तन हैं, अभी मैंने बताया, उसको अच्छी तरह से मांज करके धूप में सुखा करके फिर उसको यूज में लेना है। उनके अगर कपड़े हैं तो कपड़े को भी खूब अच्छे तरह से साबुन से धो करके, डिटॉल से धो करके और वापस धूप में सुखा करके फिर काम में लेना चाहिए। और उनके जो कपड़े हैं उन कपड़े को आप दूसरे व्यक्ति को दान में भी ना दे, दूसरे व्यक्ति को पहनने के लिए भी ना दे, दूसरे उनके कपड़े को आप ऐसे ही जला दें। उसके कपड़े कभी भी आप फट जाए कपड़े को तो आप काम में लेते हो ना, ऐसा मत करना। या पुराना हो गया वो नहीं पहनना चाहता तो मत पहनने दो, पर किसी दूसरे व्यक्ति को, स्वस्थ व्यक्ति को मत दे दो, है ना। कई व्यक्ति दूसरे कपड़े को, अपने बच्चे के कपड़े या किसी अपने परिवारजन के कपड़े दूसरे को दान में दे देते हैं, लेकिन देना नहीं चाहिए। हो सकता है उसके कपड़े हैं, उस कपड़े में जीवाणु हो और वो जीवाणु से दूसरे व्यक्ति भी संक्रमित हो सकता है, तो इस बात को भी ध्यान में रखना चाहिए। और स्वच्छ वातावरण, स्वस्थ वातावरण और स्वच्छता अपनाना चाहिए। खाने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरह से धोना चाहिए साबुन से, नेल को अपने काट करके रखना चाहिए, क्योंकि अपने नाखून के भीतर बहुत सारे मात्रा में छोटे-छोटे जीवाणु विषाणु पनप जाते हैं और जाने अनजाने हमारे शरीर के अंदर चल जाते हैं। जैसे हम कोई भोजन करते हैं तो हर बार तो कई बार अगर आपने अच्छे से प्रकार से हाथ को नहीं धोया तो पेट में भी वो जीवाणु विषाणु प्रवेश कर जाएगा। समझ गए बात को? तो ये स्वच्छता अपनाना है। और सरकार की ओर से हर एक जिले में एक T B अस्पताल खोला गया है, T B का अलग वार्ड ही रखा गया है, जिसमें T B के रोगी अगर कोई है तो उसको दूसरे रोगियों से अलग रखा जा सके और उसकी अलग ट्रीटमेंट किया जा सके।
ये निजी संस्थानों में और अस्पतालों की भी व्यवस्था, जो हमारा काम नहीं है, सरकार का काम है, तो सरकार भी इसमें काफ़ी ध्यान दे रही है। और जो रोग T B, जो लोग T B के रोगी हैं उनके लिए अलग ही वार्ड की व्यवस्था की गई, जैसे जिसको T B वार्ड ही कहते हैं, जैसे गायनी वार्ड होता है, है ना, बच्चों का एक अलग वार्ड होता है जहाँ पर शिशु रोग को देखा जाता है, शिशुओं को देखा जाता है। तो इसी तरह से T B वार्ड भी हर एक ज़िले में सरकार की ओर से व्यवस्था की गई है। तो और ये एक जो सबसे बड़ी बात है, जो मैंने आपको पहले भी कहा था, अभी भी कह रही हूँ, टीकाकरण। टीकाकरण शिशु जन्म के तुरंत पश्चात जितना जल्दी हो सके बच्चों को बीसीजी का टीका लगा दिया जाना चाहिए, ताकि जल्दी से जल्दी बच्चों को राहत मिले और T B के जो जीवाणु अगर वातावरण में चल रहे हैं तो शिशु को न लगने पाए। जब हम छोटे थे तो हमें याद है कई सारे बच्चे, छोटे-छोटे बच्चों को भी T B हो जाता था और उनकी डेथ हो जाती थी। तो टीकाकरण करवाना नितांत आवश्यक है, जो जिससे आप T B के रोगी को राहत दे सकते हैं, T B रोग से बचा सकते हैं। तो आज मैंने बच्चे आप लोगों को T B के बारे में बताया है। अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ। तब तक दो जाने के लिए इजाज़त, और हिम्मत मत हारो, लगातार मेहनत करते रहो। कोई भी व्यक्ति अगर उच्चतम सीढ़ी को प्राप्त करता है बेटा, तो उसका एक दिन का प्रयास नहीं है, वो लगातार मेहनत करता है और तब जा कर के वो उच्चतम शिखर को प्राप्त करता है। तो आप भी लगातार अगर मेहनत करेंगे तो आपको ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देती हूँ। जाने को दो इजाज़त, बाय बाय।